हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज के इस नए वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टी ट्वेंटी I series के फर्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है New Zealand versus West Indies, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच रात को 12 बजे स्टार्ट होने वाला है, ठीक है, इसलिए मैंने जीरो जीरो लिखा हुआ है because ये I think आप यहाँ पे इलेवंथ अगस्त, आज क्या है टेंथ अगस्त, राइट, तो फिर इलेवंथ अगस्त को रात को 12 बजे मैच स्टार्ट होगा, ठीक है, और वेन्यू होने वाला है सबीना पार्क जमाइका। तो इंटरेस्टिंग मैच है, हम लोगों ने रिसेंटली वेस्ट इंडीज़ को देखा है, हम लोगों ने रिसेंटली न्यूजीलैंड को भी देखा है, बट न्यूजीलैंड के भी ये फुल स्ट्रेंथ साइज है, मतलब साइड है, टीम साउथ रिटर्न आ चुके हैं, विलियमसन जो कैप्टन है टीम के वो रिटर्न आ चुके हैं, डेवोन कॉनवे, trent boult, मतलब उनकी जो मेन टीम है वो आपको यहाँ पे खेलते हुए दिखने वाली है, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना। आगे बढ़ने से पहले आपको करना कि आपको Telegram Channel से ज्वाइन होना है, रेगुलर Final Updates मिलते हैं, बाकी सारे मैचेस हम लोग Telegram पे कवर करते हैं, जैसे हंड्रेड चल रहा है हम लोग वो कवर कर रहे हैं। इवन अगर आप देखोगे तो कल से वुमेन्स हंड्रेड स्टार्ट होगा, जो बहुत बढ़िया होता है इन्वेस्टमेंट करने के लिए। लास्ट ईयर बहुत अच्छा किया था हम लोगों ने, तो वो भी हम लोग कवर करेंगे अच्छे से। तो आ जाओ Telegram Channel पे आ जाओ, Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या फिर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। गाइस पिच रिपोर्ट की बात करें तो देखो, पहले वेदर रिपोर्ट में आपको बोल दूं तो ये जो वेस्ट इंडीज़ की जो साइड है ना, उधर इस पॉइंट पे ना बारिश होती है, ठीक है, रेनी सीजन मान के चल सकते हो, अभी बारिश आती है। अब जब वेदर को चेक करोगे जमाइका का तो उतना ख़राब नहीं लग रहा, बट ऐसा नहीं कि बारिश हो नहीं सकती है, कुछ बोल नहीं सकते हो, कभी भी बारिश आ सकती है और कितनी भी आ सकती है, तो ये नोट करके चलोगे, ओके। अब बात करते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। तो मैंने अभी यहाँ पे कुछ ज़्यादा आपको डेटा दिया नहीं है, उसका सिंपल रीजन ये है कि यहाँ पे लास्ट टी ट्वेंटी मैच हुआ था टू थाउजेंड नाइनटीन में, ठीक है, और last T twenty international match हुआ था टू थाउजेंड सेवनटीन में, जो हुआ था इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज का। अब इस मैच में अगर आप देखोगे तो इंडिया ने फर्स्ट इनिंग में वन नाइन्टी बनाए थे और वेस्ट इंडीज ने बहुत ईजिली चेस कर लिया था, वन नाइन्टी वन बना दिए थे, जिसमें एविन लुइस ने बनाए थे one twenty five run not out, one twenty five run, और इसी इजीली चेस करवाया था, ठीक है। अब जो टू थाउजेंड नाइनटीन की बात करें तो यहाँ पे पांच सीपीएल के मैच हुए थे, जो कैरेबियन प्रीमियर लीग होता है उसके पांच मैचेस यहाँ पे हुए थे और एक मैच में टू सिक्सटी सेवन हाईएस्ट स्कोर रहा था। तो समझ सकते हो कि एक अच्छी पिच होती है बैटिंग करने के लिए और बहुत टाइम के बाद मैचेस हो रहे हैं, तो उम्मीद लगा के चलो या फिर ऐसा मान के चलो कि आपको एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है। अगर न्यूजीलैंड पहले बैटिंग करेगी तो हम लोग ज़्यादा उम्मीद लगाएंगे। वेस्ट इंडीज़ का पता है आपको कि वो कैसा खेलती है, या तो फिर सीधा दो सौ बनाएगी या तो सवा सौ डेढ़ सौ ही बना पाएगी, तो वो थोड़ा सा अलग बात है, बट पिच बैटिंग के लिए अच्छी होनी चाहिए। अब दोस्तों हम लोग विंडीज से ही स्टार्ट करते हैं, तो ऑब्वियसली हम लोगों ने रिसेंटली इनको देखा ही हुआ है इंडिया के सामने, बस जस्ट पांच मैचेस की सीरीज खत्म हुई है, तो ऑब्वियसली सब लोग जानते ही है। कुछ इस तरीके से प्लेइंग इलेवन इनकी रहनी चाहिए। बेंच पे भी इनके पास प्लेयर्स वैसे अच्छे हैं, बट ये ग्यारह प्लेयर्स मोस्ट लाइकली आपको खेलते हुए मिलने चाहिए, ठीक है। अब चलते हैं, हुआ क्या है इंडिया के सामने, तो तीन मैचेस ब्रेंडन किंग ने खेले, 68, 20, 13 बनाए। काइल मेयर्स ने पूरे मैचेस खेले थे जिसमें एक 73 की पारी थी, बाकी मैचेस में स्टार्ट मिला, कन्वर्ट नहीं कर पाए। निकोलस पूरन की सीरीज अच्छी नहीं रही थी, ये 24 बनाए थे, सात आठ बॉल में बना दिए थे, बट रन आउट हो गए थे। शिमरन हेटमायर के पहले चार मैचेस अच्छे नहीं रहे, बट पिछले मैच में जो लास्ट मैच था फिफ्टी की पारी खेली थी। रोवमैन पॉवेल के सारे मैचेस खराब रहे। ओडियन स्मिथ ने स्पेशली लास्ट मैच में तीन विकेट निकाली थी, पांच विकेट टोटल निकाली इंडिया के सामने, बट अगर देखोगे तो बैटिंग अच्छी नहीं कर पाए थे। जेसन होल्डर, इनका भी उतना सा सीरीज अच्छा, माफ करना, उतना अच्छा सीरीज नहीं रहा, ठीक है। पांच मैचेस की सीरीज में अगर देखोगे तो जरूर इनको पांच विकेट्स मिली है, बट उतनी इफेक्टिव नहीं रहे। अकील हुसैन को चार मैच में चार विकेट्स मिली, डोमिनिक ड्रेक्स तीन मैच खेले दो विकेट्स मिली, अल्जारी जोसेफ ने पूरे आई थिंक चार मैचेस खेले सॉरी, तो इनको मिली पांच विकेट। एक्चुअली अल्जारी जोसेफ ने बॉलिंग अच्छी करी थी ऑनेस्टली। ओबेड मकॉय की बॉलिंग अच्छी रही थी, करीब इनको नाइन विकेट्स मिले थे, एक ही मैच में छह विकेट मिल गए थे, वो बात अलग है, ठीक है। तो ये थोड़ा नोट करके चलोगे। बेंच पे हेडन वॉल्श जूनियर है, पिछले तीन टी ट्वेंटी मैचेस में तीन विकेट, इंडिया के सामने जो खेला था वहाँ पे एक विकेट था। Shamarh Brooks twenty run thirteen run, Keemo Paul की बात करते nineteen run not out one wicket, zero run zero wicket. Devon Thomas ने तीन मैचेस खेले थे इंडिया के सामने, thirty one not out one और टेन बनाया था, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से परफॉर्मेंस रहा था इनका रिसेंटली टी ट्वेंटी में, तो ये नोट करके चलोगे। बॉलिंग में बात करें तो डेथ में वैसे तो ऑब्वियसली आपको पता है कि ओबेड मकॉय तो डालते ही, बट उनके साथ जेसन होल्डर डेथ में डालते और एक आधा और डोमिनिक डेक्स को भी मिल सकता है। मिडल ओवर्स में अल्जारी जोसेफ, अकील हुसैन आपको बॉलिंग करते हुए मिल जाते हैं और विथ न्यू बॉल आपको मिल जाएंगे Dominic Drakes, Akeal Hosein, Alzarri Joseph bowling करते हुए, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं न्यूजीलैंड की। कुछ इस तरीके से इनका फोर्टीन प्लस का स्क्वाड है। अब ऑब्वियसली अपने फुल स्ट्रेंथ साइड के साथ खेलेंगे। मार्टिन गप्टिल है, फिन एलन ओपन करेंगे, या तो अगर टीम चाहे, टीम अगर नहीं भैया फिन एलन को हम लोग नहीं करवाना चाहते, हम डेवन कॉनवे से वो ओपनिंग करवाएंगे और हम लोग डैरेल मिचेल को खिलाएंगे। अगर टीम ये चाहती है तो फिर आपको फिन एलन बेंच पे दिख सकते हैं, ठीक है, बिकॉज डेवन कॉनवे के मेन प्लेयर है, तो अगर टीम चाहे डेवन कॉनवे से ओपनिंग करवा सकती है। वैसे अगर आप देखोगे तो लास्ट टाइम जब इन्होंने फुल स्ट्रेंथ साइड खिलाई थी वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में खिलाई थी या फिर इंडिया के अगेंस्ट खिलाई थी, उसके बाद जो सीरीज थी तो उस टाइम पे ना डैरेल मिचेल ओपनिंग करते थे मार्टिन गप्टिल के साथ, but I don't think Daryl Mitchell अभी ओपन करेंगे। तो ऐसा कुछ मैं बैटिंग ऑर्डर मान के चल रहा हूँ, बट अगर कोई चेंज होना चाहिए तो डैरेल मिचेल शायद आ सकते हैं। माइकल ब्रेसवेल की बहुत अच्छी सीरीज रही है, पिछले कुछ मैचेस बहुत अच्छे रहे माइकल ब्रेसवेल के, तो अगर टीम चाहे एक्स्ट्रा स्पिनर को खिलाना तो फिर किसी एक पेसर के जगह पे खिला सकती है, माइट बी लॉकी फर्ग्यूसन के जगह पे, बिकॉज ऑलरेडी इनके पास जेम्स निशम अवेलेबल है। ओके, विकेट कीपिंग अगर फिन एलन, डेवन कॉनवे दोनों में से कोई एक आपको करता हुआ मिल जाएगा। चलते अब लोग बात करते हैं रिसेंटली हुआ क्या, तो देखो इनके ओवरऑल स्टैट्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, इनका रिसेंट फॉर्म को यहाँ पे मिल जाता है। रिसेंटली बहुत इन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट खेला है नीदरलैंड आयरलैंड के सामने, तो Guptill 40, 45, 25, Finn Allen ने एक 100 लगाया था, कंसिस्टेंट नहीं है, बट आपको पता है जब चलते लंबा चलते और फिर पूरा गेम जिधर से उधर कर देते हैं।
केन विलियमसन ने रिसेंटली टी ट्वेंटी क्रिकेट खेला था आईपीएल में और बहुत अच्छा फॉर्म आपको देखने को नहीं मिला था, राइट। फिर आते डेवन कॉनवे, तगड़ा फॉर्म से आए सीएसके के अगेंस्ट, सीएसके के लिए सॉरी, 85, 56, 87 की तीन बढ़िया पारियां इन्होंने खेली थी। कंसिस्टेंट प्लेयर है, 50 का इनका करियर एवरेज है, तो समझ सकते हो कितने बढ़िया प्लेयर है। ग्लेन फिलिप्स की बात करें तो इनके भी पिछले मैचेस बहुत अच्छे रहे, बहुत अच्छे फॉर्म से भी आ रहे हैं। प्लस ये जो वेन्यू है ना जमाइका, यहाँ पे इन्होंने 2019 में टोटल पाँच मैचेस खेले थे, ठीक है, टोटल पाँच मैचेस, तीन मैचेस में 50 प्लस था जिसमें 87 इनका हाईएस्ट स्कोर रहा था और बाकी दो मैचेस में 28 बनाया था और 40 बनाया था। तो इस वेन्यू पे ग्लेन फिलिप्स के पास बहुत सारा एक्सपीरियंस है और बहुत अच्छा किया भी हुआ है। बट ओपन करते थे वहाँ पे सीपीएल में, यहाँ पे लोअर ऑर्डर में आएंगे, नंबर पाँच पे आएंगे, ये नोट करके चलोगे। James Neesham batting plus bowling दोनों देते हैं, इंपॉर्टेंट पिक है। मिचेल सैंटनर ने वन डाउन बैटिंग करी थी पिछले मैच में, ठीक है, I think Netherland के सामने, और 77 नोट आउट बनाए थे। बढ़िया बॉलर है और बढ़िया बैटर भी है। टीम साउथी कम बैक करेंगे, बहुत अच्छे फॉर्म से आ रहे हैं आईपीएल में। ईश सोधी को आप बहुत अच्छे से जानते हो, अच्छे राइट आर्म लेग ब्रेक स्पिनर है। लॉकी फर्ग्यूसन गन डेथ और स्पेशलिस्ट है और trent boult को तो बहुत अच्छे से आप लोग जानते भी हो। रिसेंटली थोड़ा सा आज ये थोड़ा सा न्यूज में भी है because New Zealand के जो न्यूजीलैंड के बोर्ड ने इनको सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से रिलीज कर दिया है, मतलब सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट इनसे हटा दिया है। इसका रीज़न ये है कि trent boult अभी ज़्यादा इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेलना चाहते, वो फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं और फ्रेंचाइज लीग्स खेलना चाहते हैं, जैसे आईपीएल और अभी नई लीग्स आ रही है जैसे यूएई की लीग है, साउथ अफ्रीका की लीग है, ऐसा कुछ खेलना चाहते हैं। और थोड़ा सा पैसों पे, मतलब I don't know, मतलब पैसों का ऐसा मेंशन नहीं किया है, बट हाँ ऐसे लीग्स वो खेलना चाहते हैं। रिटायरमेंट नहीं लिया है इंटरनेशनल क्रिकेट से, बट कंसिस्टेंटली सारे मैचेस नहीं खेलेंगे, ये क्लियर है। इसी वजह से इनको सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट नहीं दिया गया है, ठीक है। तो अभी trent boult अपने डिसीजन खुद ले सकते हैं। जब सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट किसी प्लेयर के पास होता है तो फिर वो जो क्रिकेट बोर्ड होता है उसके पास राइट्स होते हैं प्लेयर्स के डिसीजन, मतलब प्लेयर्स को खिलाना नहीं खिलाना, कितना खिलाना, वो बोर्ड के पास राइट्स होते हैं। अब राइट्स trent boult के पास है कि वो कौन से मैचेस को खेलना चाहते हैं। फिर उसके बाद अगर बोर्ड चाहे तो उसको खिलाएगी, अगर बोर्ड ने मना कर दिया तो बोल्ट ऑब्वियसली नहीं खेल पाएंगे। तो ये बात याद रखना, ठीक है। बेंच पर डैरिल मिचेल, इनका फॉर्म बहुत अच्छा है रिसेंटली, ऑब्वियसली मैट हेनरी का अच्छे pacer, but I don't think खेलेंगे। माइकल ब्रेसवेल का रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है, अच्छे ऑफ ब्रेक स्पिनर है, बैटिंग अच्छी खासी कर लेते हैं, बट I don't think खेलेंगे। Teams देखते हैं किस तरीके से Teams बनेगी, कौन से बढ़िया डिफरेंशियल प्लेयर्स अवेलेबल है। तो देखो तो टॉम लेथम का नाम यहाँ पे जरूर है, बट वनडे सीरीज भी होने वाली है टी ट्वेंटी सीरीज के बाद, तो वहाँ पे टॉम लेथम दिखेंगे। T twenty cricket Tom Latham नहीं खेलते हैं, ठीक है। डेवन थॉमस है, इंडिया के अगेंस्ट तीन मैचेस जरूर खेले थे, नंबर पाँच पे भी बैटिंग करी, वन डाउन भी बैटिंग करेगी, हो सकता है खेले, और अगर खेलेंगे तो डेवन थॉमस विकेट कीपिंग करेंगे, निकोलस पूरन नहीं करेंगे। फिर फिन एलन है जो ओपन करते हैं, इन दोनों में से आप जो भी ठीक लगे आप ले सकते हो। मैंने निकोलस पूरन को प्रेफर किया है, बट फिन एलन आपको पता है कि वो ओपन करेंगे, हिट मतलब हिट और मिस, अगर चलेंगे तो लंबा चलेंगे वरना जल्दी निकल लेंगे, ठीक है। चलते बैटिंग सेक्शन में, फिर मैंने यहाँ पे लिया मार्टिन गप्टिल को, फिर यहाँ पे काइल मेयर्स को प्रेफर कर रहा हूँ, फिर यहाँ पे बढ़िया ऑप्शन है डेवन कॉनवे, उनको भी मैंने प्रेफर कर लिया। बट अब आ जाते हैं कुछ ऐसे प्लेयर्स जो डिफरेंशियल्स है, जो गेम चेंजर्स है।
देखो पब्लिक आएगी केन विलियमसन के साथ 100 percent, right now 48 percent selection है, बट ले लेंगे फाइनल टीम में मैक्सिमम लोग केन विलियमसन को ले लेंगे। रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा रहा नहीं था, बट ब्रेक के बाद आ रहे हैं, ठीक है, तो फिर अच्छा कर सकते हैं, वर्ल्ड क्लास प्लेयर है और जब अच्छा करते हैं तो बहुत अच्छा करते हैं, आपको पता ही है। तो डेफिनेटली अगर आपको सेफ जाना है डायरेक्टली केन विलियमसन को ले लो, जो most likely one down batting को आएंगे, ठीक है। फिर आते हैं ब्रेंडन किंग जो ओपन करेंगे काइल मेयर्स के साथ, इनका फॉर्म भी ठीक है। हेटमायर ने लास्ट में 56 की पारी खेली थी। ग्लेन फिलिप्स के मैंने ऑलरेडी स्टैट्स इस वेन्यू की बता दिया है, रिसेंट फॉर्म भी बता दिया है, तो समझ सकते हो ग्लेन फिलिप्स कितने बढ़िया पिक रह सकते हैं। बाकी बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगी। रोवमैन पॉवेल को ट्राई कर सकते हो, शमार ब्रुक्स I don't think खेलेंगे। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, जहाँ पे लिया मैंने होल्डर को। अब माइकल ब्रेसवेल को पब्लिक ने लिया भी है, कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई किया भी है, बट पता नहीं खेलेंगे या नहीं खेलेंगे। तो देखो हो खेलने के हाई चांसेस है, सामने लेफ्ट हैंड बैटर ज़्यादा है, Nicholas Pooran, Kyle Mayers, Shimron Hetmyer, तो there is a high chance कि आपको माइकल ब्रेसवेल खेलते हुए दिखे और अच्छा करते हुए दिख भी जाए। तो माइकल ब्रेसवेल को अभी तो मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, बट अगर खेल रहे हैं तो आप अपने टीम में हंड्रेड परसेंट ले सकते हो, ठीक है। अभी मैंने ड्रॉप किया है बट क्योंकि पता नहीं खेले नहीं खेले, ठीक है। अब चलते डैरल मिचेल पे, ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में, बैटिंग ऑर्डर चेक कर लेना अगर खेलते हैं तो। ऑडियंस भी इतने अच्छा किया था पिछले इंडिया के मैच में, बॉलिंग अच्छी कर दी, बैटिंग में उतना अच्छा किया नहीं था। सेंटनर तो आपको पता है बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों बहुत अच्छा देते हैं, और एक जेम्स निशम है, ये भी आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग देने दोनों दे देंगे। रोमारियो शेफर्ड आपको मिल जाते हैं जिनको इंडिया के सामने चांस नहीं मिला था, बट ये अच्छे प्लेयर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग ये भी दोनों दे देते हैं, तो आप इनमें से कोई भी प्रेफर कर सकते हो। अभी के लिए बॉलिंग सेक्शन में पहले चलूंगा, फिर बाद में देखेंगे। जहां पे मैंने लिया सबसे पहले ओबेड मकॉय को, because ये बंदा विकेट्स निकालता है। फिर मैंने लिया टिम साउथी को, फिर लिया मैंने trent boult को, तो ये मैंने तीन बॉलर्स को प्रेफर कर लिया। अब थोड़ा नीचे चलते हैं, ठीक है। अकील हुसैन है, अच्छे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, आपको पता ही है, और नंबर चार पे लेफ्ट हैंड बैटर है, इनके पास ओपन में कोई है नहीं, मतलब टॉप थ्री में कोई लेफ्ट हैंडर है नहीं, नंबर चार पे लेफ्ट हैंडर है। उसके बाद ग्लेन फिलिप्स राइट हैंडेड है, जेम्स नीशम लेफ्ट हैंडेड है, तो अकील हुसैन आपको पावर प्ले में मिल जाएंगे। एक्चुअली आप इनको ट्राई कर सकते हो। सोदी एक अच्छे स्पिनर है, आप बहुत अच्छे से जानते हो, विकेट टेकर है। फिर अल्जारी जोसेफ ने अच्छा किया था इंडिया के सामने। फिर आ जाते हैं लॉकी फर्ग्यूसन, ये जो विकेट्स निकालते हैं ना, बल्क में विकेट्स निकालते हैं, तीन तीन चार चार विकेट्स लेके चले जाते हैं और डेथ में डालते हैं, तो आपको पता है फिर डेथ और स्पेशलिस्ट को विकेट मिलने के चांसेस होते जरूर है। तो लॉकी फर्ग्यूसन का नोट करके चलना, मैंने अभी के लिए ले लिया, सिलेक्शन ऑलरेडी बहुत कम है, स्टिल मैं उनको अपनी टीम में रख रहा हूँ। फिर आते डोमिनिक ड्रेक्स, अच्छे लेफ्ट आर्म पेसर, ये भी विकेट टेकर है, ठीक है। बाकी हेडन वॉश नहीं खेलेंगे, कीमो पॉल शायद से ना खेले, मैट हेनरी वैसे भी नहीं खेलने वाले। तो ये कुछ मैंने चार बॉलर्स ले लिए बॉलिंग सेक्शन में, बट एक इस सोदी मेरे हाथ से छूट रहा है और यहाँ पे ऑलराउंडर में मिचेल सेंटनर है, तो इन दोनों में से मैं कोई एक लेना चाहता हूँ, सेंटनर को लूँ या फिर मैं ले लूँ इस सोदी को। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ कि इन दोनों में से किसे लिया जाए। माइकल ब्रेसवेल खेलेंगे तो हो सकता है मैं माइकल ब्रेसवेल को ले लूँ, because इनके फिर बॉलिंग करने के थोड़े ज़्यादा चांसेस हो जाएंगे मिडल ओवर्स में, ठीक है।
तो ये नोट करके चलोगे। अब इस पॉइंट पे अगर मुझे पूछोगे तो मैं इस पॉइंट पे ले रहा हूँ ईश सोढी को, बिकॉज लेग स्पिनर है, लेग स्पिनर्स को ज़्यादा विकेट्स मिलती है, तो मैंने लेग स्पिनर को प्रेफर कर लिया। अब लास्ट प्लेयर बचता है इलेवंथ प्लेयर, जो भी आपको ठीक लगे उठा लो, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हो, अगर फिन एलन खेल रहे हो और ओपन कर रहे हो तो आप फिन एलन को ले सकते हो, नहीं अगर आपको वन डाउन केन विलियमसन चाहिए आप केन विलियमसन को ले सकते हो, सेफ ऑप्शन है, ठीक है। अगर आपको वेस्ट इंडीज में से कोई लेना चाहते हो, ब्रेंडन किंग, शिमरन हेटमायर वो भी ले सकते हो, ग्लेन फिलिप्स को लेना चाहो वो भी ले सकते हो। So you are option, even Mitchell Santner को भी ले सकते हो, माइकल ब्रेसवेल को भी ले सकते हो। सो आपके पास ऑप्शंस है जो आप चाहो उठा लो आपका प्लेयर। मैंने अभी के लिए सेफ ऑप्शन केन विलियमसन को प्रेफर किया, कुछ इस तरीके से मैंने अपनी टीम बनाई है। बट अगेन किस तरीके से न्यूजीलैंड की बैटिंग ऑर्डर रहेगी, किस तरीके से उनकी बॉलिंग यूनिट रहेगी फर्स्ट मैच में, उसके अकॉर्डिंग हम लोग कुछ डिसीजंस लेंगे। अगर पहले न्यूजीलैंड की बैटिंग आएगी तो हमें कोई एक बॉलर को यहाँ से हटाना पड़ेगा और एक एक्स्ट्रा बैटर ऑब्वियसली हमें वहाँ पे ऐड करने की कोशिश करनी पड़ेगी अगर न्यूजीलैंड की पहले बैटिंग आती है तो। अगर न्यूजीलैंड की पहले बॉलिंग है तो फिर ये टीम ठीक ठाक है। फिर भी अगर फिन एलन ओपन कर रहे हैं तो फिन एलन को भी लेने की कोशिश हम लोग करेंगे बिकॉज वो ओपन करेंगे, ठीक है। तो ये कुछ चेंजेस हम लोग करेंगे। बाकी वेस्ट इंडीज की ओर से आपको जो भी ठीक लगे आप उठा लो, आपकी मर्जी। मैं होल्डर को ड्रॉप करने का बहुत सोच रहा था बिकॉज उतना अच्छा इन्होंने किया नहीं है, बट यार बॉलिंग पूरे चार ओवर डालता है, डेथ में भी डालता है, गलती से विकेट्स मिल जाती है डेथ ओवर स्पेशलिस्ट को आपको पता है, तो मैंने होल्डर को सेफ चॉइस में ले लिया है, ठीक है। तो ये आपके कॉल रहेंगे। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें थोड़े ट्रिकी रहेंगे captain vice captaincy, but Guptill open करेंगे, ये बच्चे पी के डेवोन कॉनवे अगर ओपन करते हो तो फिर ये इनको डायरेक्टली हम लोग आग बंद के कर देंगे। अगर पहले बैटिंग है फिर भी हम लोग डेवोन कॉनवे को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर सकते हैं। और अगर वो बॉलिंग में अगर करना चाहो तो मुझे लगता है Tim Southee, Trent Boult, Lockie Ferguson ये भी अच्छे ऑप्शन है। बट ऐसा कोई डायरेक्ट पिक नहीं है जिसे आग बंद करके कर दो, कोई अच्छा प्रॉपर ऑलराउंडर नहीं है जिसे आप लोग डायरेक्टली कैप्टन वाइस कैप्टन कर दो, सारे रिस्की पिक से। तो अपने गट फील पे जाओ, जो बैटर आपको लग रहा है कि रन बनाएगा उसे कर दो, जो बॉलर आपको लग रहा है विकेट लेगा उसे कर दो। ऑनेस्टली अगर मैं कहूँ आपको तो, बिकॉज डायरेक्ट कोई ऑप्शन अवेलेबल अभी इस पॉइंट पे है नहीं, ठीक है। मैंने अगर मुझे पूछो कि इस पॉइंट पे मैं किससे कर रहा हूँ तो मैंने यहाँ पे डेवोन कॉनवे को मेरी कैप्टनसी दी है, और वाइस कैप्टनसी की बात करें तो मैं यहाँ पे टीम साउथी को देख के चल रहा हूँ। But again it's highly risky इनको कैप्टन वाइस कैप्टनसी करना, but don't have much options right now. बाकी टॉस के टाइम पे बहुत सारी चीज़ें क्लियर होगी, किस तरीके से बैटिंग ऑर्डर है, किस तरीके से बॉलिंग यूनिट है, और उसके अकॉर्डिंग हम लोग कुछ फाइनल डिसीजंस लेंगे और उसके साथ में फाइनल टीम आपको दे दूंगा Telegram Channel पे। तो Telegram Channel पे जरूर आ जाओ। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट पे मिलेगी। प्लस साढ़े ग्यारह बजे हंड्रेड का मैच भी ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे वो भी हम लोग Telegram Channel पे ही कवर कर लेंगे साथ में। तो आ जाओ, कल से वुमेन्स मैच स्टार्ट होंगे वो भी हम लोग कवर करेंगे। तो बेस्ट प्लेटफॉर्म में आ जाओ, सब कुछ आपको वहाँ पे मिल जाएगा। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर लो, बिकॉज बाकी मैचेस के भी आपको वीडियोस मिलते रहेंगे रेगुलरली। ओके, चलो, thank you so much guys for watching.